दीपावली पर महालक्ष्मी का पूजन किया जाता है। इसमें मुहूर्त का बड़ा महत्व है। इस दिवाली किस समय लक्ष्मी पूजन करना चाहिए, ये जानकारी दे रहे हैं पंचांग निर्माणकर्ता पंडित दामोदर प्रसाद शर्मा।
दीपावली का पर्व कार्तिक कृष्ण अमावस्या प्रदोषकालीन जिस दिन होती है उस दिन दीपावली का पर्व मनाया जाता है। इस बार दीपावली का पर्व चतुर्दशी युक्त अमावस्या के दिन मनाया जा रहा है, क्योंकि अमावस्या रविवार 12 नवंबर को दोपहर बाद में 2:45 से शुरू होकर पूरी रात अमावस्या रहेगी और प्रदोषकालीन अमावस्या इसी दिन मिलने के कारण दीपोत्सव का पर्व इसी दिन मनाया जाएगा। और इस दिन प्रदोष काल में लक्ष्मी का पूजन करने का प्रावधान शास्त्रों में बताया गया है। साथ ही वृषभ लगन इसका सर्वश्रेष्ठ काल रहता है। इस बार जो गृहस्थियों के लिए जो दीपोत्सव का पूजा लक्ष्मी पूजन का समय सायंकाल शाम को 5:34 से शुरू होकर रात 8:13 तक प्रदोष काल रहेगा। इसमें लक्ष्मी जी की पूजा करना श्रेष्ठ रहेगा। साथ ही रात्रि में वृष लगन भी शाम को आ रहा है, वो शाम को 5:50 से रात 7:47 तक रहेगा। इसमें भी लक्ष्मी पूजन की जा सकती है। रात्रि में जो व्यापारिक प्रतिष्ठान जो मध्यरात्रि में सिंह लगन में पूजा करते हैं वो रात 12:20 से 2:36 का टाइम रहेगा। ये भी सिंह लगन सर्वश्रेष्ठ काल व्यापारियों के लिए और गृहस्थियों के लिए माना गया है। साथ ही जो दिन में पूजा करने वाले हैं वो मीन लगन दुष्भाव में भी अपनी पूजा प्रारंभ कर सकते हैं, जो दोपहर बाद 2:46 से शुरू होकर शाम 4:13 पे रहेगा। इसमें भी व्यापारिक प्रतिष्ठान वाले मुहूर्त कर अपना लक्ष्मी जी का पूजन कर सकते हैं।